हेलो गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल में। मेरे सभी मित्र मस्त और स्वस्थ होंगे इसी उम्मीद और आशा के साथ मैं आज की वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ फ्रेंड्स। और एक हफ़्ता हो गया है और एक हफ़्ते से मैं गार्डन में जो है रेगुलर काम कर रही हूँ और वीडियो भी आप लोगों से जो है शेयर कर रही हूँ। और जो ये terrace का काम है दोस्तों, ये कभी ख़त्म ही नहीं होता है, लेकिन जो है इस बार गर्मी बहुत अधिक हो गई थी तो पौधों की हालत तो ख़राब थी थी और उसके वजह से जो है गार्डन भी बहुत ही जिसके पौधों की हालत ख़राब होने के साथ साथ जो है सारे ही पीले पत्ते और जो पौधे, काफ़ी सारे पौधे तो मेरे सूख गए हैं इस बार तो वही सब काम मैं कर रही हूँ और अभी तक जो है थोड़ा बहुत कर पाई हूँ, आप लोगों से शेयर करती हूँ, थोड़ा बहुत तो नहीं, काफ़ी मैंने कर लिया है। देखिए ये सारा निकला है, इतना सारा ये कूड़ा कचरा, तो ये जो कूड़ा कचरा है ये मैं फेंकूँगी नहीं दोस्तों, इसको मैं अपने कंपोस्ट बिन में डाल दूँगी। और मैं शेयर कर रही हूँ आपसे, देखिए ये जो है ये ग्रो बैग था <clears throat> जिसमें मैंने जो है कुछ टमाटर के पौधे लगाए थे। तो इसमें वीडियो मैंने हमेशा ही इस वीडियो का वीडियो इसकी शेयर किया है। तो टमाटर के इसमें लगाए थे मैंने पौधे, नीचे इसमें मैंने उपयोग किया था सारा किचन वेस्ट और ऊपर से एक लेयर जो है मैंने मिट्टी की डालकर ये पौधा लगाया था। तो अब देखिए कि नीचे जो है क्या बना हमारा, बना काला सोना। ये देखिए, ये आप देख रहे हैं, ये देखिए मूंगफली के छिलके हैं, ये देखिए। तो मैं रसोई भर घर का जो किचन होता है ना, किचन वेस्ट, वो मैं बिल्कुल नहीं फेंकती हूँ, बिल्कुल भी नहीं फेंकती हूँ। ये देखिए, ये आप देख रहे हैं, ये मूंगफली के छिलके हैं। और ये देखिए थोड़े से मूंगफली के छिलके क्या होते हैं, न्यूट्रिएंट्स से तो बहुत अधिक भरे हुए होते हैं छिलके। मूंगफली में ही इतने न्यूट्रिएंट्स होते हैं तो उनके छिलकों में भी बहुत न्यूट्रिएंट्स होता है, लेकिन ये थोड़ा गलने में बहुत समय लेते हैं, इतनी जल्दी ये जो है ना गलते नहीं हैं। लेकिन आप देखिए जो नीचे था ना, जो सब्जी के छिलके थे, वो बन गई है ये खाद। अगर हम इसे छान लेंगे ना दोस्तों तो ये हमारी कंपोस्ट बनकर तैयार है। ये देखिए ये कंपोस्ट है। आप मिट्टी देखिए, मिट्टी ये है, आप मिट्टी जो है ये है, मिट्टी का कलर आप देखिए और ये हमारे कंपोस्ट का कलर देखिए, दोनों में कितना अंतर है। तो ये बनकर हमारी तैयार हुई है कंपोस्ट। ये देखिए एकदम काला सोना है ये, ये देखिए, ये देखिए, ये, ये, ये देखिए, ये कंपोस्ट है। और उसी तरीके से आ, वो जो दूसरा बैग आप देख रहे हैं उसमें भी सेम वही था, नीचे जो है बिल्कुल कंपोस्ट बन गई है। अभी जो है ये वाले जो थोड़े पत्ते वगैरह थे जो निकले हैं अभी, वो सब अभी मैंने ऊपर भर दिए, लेकिन नीचे जो है ना वो पूरी कंपोस्ट तैयार है। तो उसको भी मैं आपको जो है बैग दिखाऊंगी, अगली वीडियो में दिखा दूंगी। और यहाँ पर देखिए <clears throat> यहाँ पर भी मैंने चेंज कर दिया है। चेंज करने के साथ साथ मैंने कर दी इनकी साफ़ सफाई। देखिए ये सारे यहाँ पर जितने भी मेरे थे ना, इनको मैंने अच्छे से थोड़ा सा अरेंज कर दिया और जितने पीले पत्ते वगैरह थे वो सब मैंने इनके निकाल दिए। देखिए यहाँ पर है ना, और चेंज भी कर दिया है, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो आजकल मैं जो है ना इसी काम में लगी हुई हूँ।
और काफ़ी मेहनत लगती है दोस्तों तो वीडियो में बने रहिए। और वीडियो अगर थोड़ी भी पसंद आए दोस्तों तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। गार्डन में जो है ना बहुत मेहनत होती है। पौधे जो हैं ऐसे ही नहीं लग जाते हैं दोस्तों, बहुत मेहनत, बहुत ही हार्ड work करना पड़ता है इनके लिए, इनकी देखभाल के लिए। और ये देखिए, ये मैंने कुछ जो इस बार मैंने जैसा बताया कि गर्मी बहुत अधिक हो गई तो इन छोटे छोटे प्लांटरों में दोस्तों मैंने बेबी सनरोज़ लगाया था, लेकिन वो सारे जो है ना मेरे पौधे जल गए। तो अब मैंने दोबारा से देखिए सब में ना ये कैक्टस लगा दिया है। कैक्टस मुझे बहुत पसंद है तो ये मैंने अभी तीन चार दिन पहले ये काम भी किया है। तो ये मैंने सब में जो है कैक्टस लगा दिया यहाँ पर। और ये मेरा पेंडेनेंस के प्लांट है, देखिए मैं अपनी वीडियो में शेयर करती ही रहती हूँ आपसे। ये देखिए, है ना? और ये हमारे जो है मटकी में लगे हुए, ये सब झुलस गए थे ये स्पाइडर प्लांट। और ये देखिए सबको मैंने जो पत्ते वगैरह थे वो झाड़ के इसको भी ठीक कर दिया। और ये एक मटकी है, एक ही छोटी मटकी ये है, तो इनमें मैंने ये अभी डेविल बैकबोन लगाया है। देखते हैं कैसा रिजल्ट रहता है। कटिंग से ये पौधा बहुत ही आसानी से लग भी जाता है। और दूसरा मैं आपसे शेयर करूँ फ्रेंड्स, ये मैंने कुछ दिनों पहले जो है ना एमरस लिली के बल्ब लगाए थे, ये वाले। तो ये तो शायद नहीं लगा है, ये देखिए ये गल गया है, ये देखिए। लेकिन ये वाला जो है ना ये लग गया है। देखिए इसकी जो पत्ती है हरी हरी, यहाँ पे मैं देख सकती, ये देखिए, ये आप देख रहे हैं, ये देखिए। तो ये जो है ना ये बल्ब लग गया है, इसकी पत्ती आप देखिए हरी हरी, दो मैंने वहाँ पर भी लगाए हैं उसमें। तो देखते हैं क्या रिजल्ट रहता है उसका। और यहाँ पर ये देखिए, इसमें भी बहुत सारे पौधे थे लगे हुए, जो कि कई मेरे पौधे ख़राब हो गए, है ना। तो इनमें मैंने अब सब में ना डेविल बैकबोन लगा दिया। ये एक ड्रेसिना की कटिंग लगाई है मैंने, ये देखिए यहाँ पर भी डेविल बैकबोन लगाया है बॉटल में, और कुछ पौधे इस तरीके से यहाँ पर रख दिए। ये तो आप देख ही रहे हैं, ये तो मैं हमेशा ही दिखाती रहती हूँ रेन लिली। और यहाँ पर भी ये देखिए, यहाँ पर भी मैंने ये जो है बोतलों में सब में जो है डेविल बैकबोन लगा दिया है। और यहाँ पर ये रेन लिली है, ये कैक्टस है, ये देखिए सारी रेन लिली है। और एक छुटको सा जो प्लांट है ना, उसमें भी मैंने ये देखिए ये लगा दिया है, ये ये लगाया है हमने, एक कटिंग मैंने ये भी लगा दी है। तो इस तरीके से जो है गार्डन में मैं कर रही हूँ आजकल यही सब काम। और यहाँ पर भी देखिए तो इस तरीके से ये सब रख दिया है, थोड़ा खुला खुला हो गया है तो मुझे पानी देने में भी कोई परेशानी नहीं हो रही है। हालांकि बीच बीच में जो है थोड़ी थोड़ी बारिश होती जा रही है तो पानी देने की आवश्यकता पड़ नहीं रही है प्लांट्स को। तो यहाँ पर भी, और अभी आज जो है ये मैंने किया था, यहाँ कर का ठीक कर दिया था। और देखिए सदाबहार में कितने अच्छे से फ्लावर आए हैं दोस्तों, देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं, गुच्छों में इसमें फ्लावर आए हैं, देखिए कितने सारे, ये देखिए ये कितना प्यारा लग रहा है ये फ्लावर, है ना। ये तो दिखाया था कटिंग जो है ग्रो कर गई है चा इसकी चांदनी, नहीं चांदनी नहीं है दोस्तों, चंपा की कटिंग है। और यहाँ पर भी मैंने कुछ अभी बल्ब लगाए हैं, सॉरी कैक्टस लगाया है दोस्तों, ये देखिए। और यहाँ पर ये इस तरीके से मैंने कर दिया था क्लीन यहाँ का। कल मैंने किया है वहाँ का, वो जो पॉनीटेल पाम था पहले वो वहाँ पर था दोस्तों, अब मैंने उसे वहाँ शिफ्ट कर दिया है। वहाँ पे भी जो पौधे सारे पीले पत्ते ख़राब हो रहे थे पीछे की साइड में, सबको मैंने जो है क्लीन कर दिया। और कल जो है अपने बैगन के जो पौधे थे इनको भी गुड़ाई उड़ाई करी है कल थोड़ी सी मैंने, और सबके पीले पत्ते वगैरह जो थे वो सब कुछ झाड़ दिए। तो ये मैंने इधर का भी क्लीन कर दिया है। अब नंबर बारी आएगी आज वहाँ की, तो अब मैं करूँगी वहाँ का। देखिए कितने सारे मेरे इस बार बैगन के पौधे हैं और काफ़ी बड़े-बड़े हो गए हैं बैगन के पौधे। तो आज मैं यहाँ का काम करूँगी, इनको क्लीन कर दूँगी। तो आई होप फ्रेंड्स, फिर मैं धीरे-धीरे उधर को जाऊँगी ऐसे करते हुए। तो देखते हैं कितने दिन में ये काम ख़त्म कर पाती हूँ मैं। तो आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है दोस्तों तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बहुत मेहनत करते हैं हम अपने terracegarden में दोस्तों। तो bye friends, happy gardening, thank you.